हाँ तो दोस्तों, metalstocks आज क्यों गिर रहे हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि अब आपको metalstocks में क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे Tata Steel, Hindalco, JSW Steel almost 5 से 10% आज ये स्टॉक नीचे है, जब मार्केट ओवरऑल अगर आप देखोगे तो हमें पॉजिटिव नजर आ रहा है। तो यहाँ पे जो मेन रीजन है वो ये है कि जो एक्सपोर्ट ड्यूटी यहाँ पे गवर्नमेंट ने इनके ऊपर बढ़ाई है, तो उसी की वजह से यहाँ पे इतना सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम स्टील की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे पहले एकदम नी के बराबर एक्सपोर्ट ड्यूटी थी, तो वो नंबर अभी आ चुका है 15% पे। यानी कि अगर 100 रुपये का स्टील अगर ये कंपनी एक्सपोर्ट करती है तो वहाँ पे इन्हें 15 रुपये का एक्सपोर्ट ड्यूटी पे करना पड़ेगा। तो उसी point of view से ये मार्केट ने इसे काफ़ी नेगेटिव वे में लिया है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे जो आयरन ओर के प्राइसेस हैं तो वो भी अगर आप देखोगे तो 30% से 50% का एक्सपोर्ट ड्यूटी वहाँ पे हुआ है। यानी कि अगर पहले 100 रुपये का आयरन ओर अगर ये कंपनीज एक्सपोर्ट करती थी वहाँ पे 30 रुपये का इनको एक्सपोर्ट ड्यूटी देना पड़ता था, लेकिन अभी 100 रुपये पे 50 रुपये का एक्सपोर्ट ड्यूटी इन कंपनीज को देना है। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे अगर इतना ज़्यादा महंगा अगर वो हो जाएगा तो जो बाकी की जो कंट्रीज है जो हमारे यहाँ से इंपोर्ट करते हैं तो वो हो सकता है कि वो और दूसरा अल्टरनेटिव देखेंगे और दूसरी कंट्रीज से वो वहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। तो उसके अलावा अगर हम देखेंगे पैलेट पे कोई टैक्स नहीं था पहले, और उसका टैक्स अभी सीधा 45% एक्सपोर्ट ड्यूटी वहाँ पे हो चुका है। और वहाँ पर इनकी वजह से इतना एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ाने की वजह से मार्केट ने इसे इतना नेगेटिव वे में लिया है। अब यहाँ पर रीजन होता है कि गवर्नमेंट ने ये क्यों बढ़ाया है। तो देखिए अगर आप देखोगे जो मेटल कंपनीज है इन्होंने रिकॉर्ड प्रॉफिटेबिलिटी पिछले कुछ क्वार्टर्स में दिखाई है, वहाँ पर इनके नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। तो मार्केट को जो अगर हम देखेंगे जो प्राइसेस जिस तरीके से बढ़ रहे हैं तो वहाँ पे डोमेस्टिक डिमांड की अगर हम बात करेंगे तो वही इतनी ज़्यादा डिमांड है कि गवर्नमेंट ऐसा चाहती है कि ये बाहर अगर एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे डोमेस्टिक कंजम्पशन पे ज़्यादा फोकस किया जाए, यानी कि जो डोमेस्टिक डिमांड है पहले वो पूरी हो जाए, उसके बाद हम एक्सपोर्ट डिमांड के ऊपर फोकस करें। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे कि अगर इतनी एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ी है तो वहाँ पे इन कंपनीज का जो फोकस है वो पहले डोमेस्टिक डिमांड के ऊपर जाएगा, फिर डोमेस्टिक डिमांड के बाद में ये एक्सपोर्ट करने का ये कंपनीज सोचेंगी। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो अभी प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो इन कंपनीज के जो मार्जिन है वो भी अभी काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो उसकी वजह से गवर्नमेंट को भी ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक्सपोर्ट ड्यूटी इंक्रीज किया जा सकता है। और अगर आप देखोगे पेट्रोल के जो प्राइसेस कम हुए हैं, उसके अलावा अगर आप देखोगे डीजल और पेट्रोल दोनों के, तो वहाँ पे लगभग 1 लाख करोड़ का गवर्नमेंट का फिस्कल डेफिसिट बढ़ सकता है। तो उसे अगर गवर्नमेंट को पूरा करना है तो वहाँ पे कहीं ना कहीं टैक्स जो है वो बढ़ाना पड़ेगा। और यहाँ पे एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ा के गवर्नमेंट अपनी अर्निंग्स को थोड़ा बढ़ाना चाहती है और इसीलिए मेरे ख्याल से उन्होंने ये काम किया है। तो मेरे ख्याल से देखा जाए अच्छा है, डोमेस्टिक डिमांड इतनी ज़्यादा अच्छी है। मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है, क्योंकि बाद में ये एक्सपोर्ट करते हैं तो वहाँ पे अदर करेंसी के point of view से इन्हें एक अच्छा बेनिफिशियल वहाँ पे हो जाता है। लेकिन मेरे ख्याल से 1 से 2 हफ्ते में ये चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएगी और वहाँ पे जब इनके प्राइसेस नॉर्मल होते हैं तो एक long term point of view से वहाँ पे व्यू बन सकता है। लेकिन मेरे ख्याल से हमेशा मेरा व्यू यही रहता है कि अगर आपको मेटल साइकिल अच्छे से समझ में आती है तो ही आपने यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, बाकी मेरे ख्याल से अवॉइड करना ही सही रहेगा। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि metalstocks आज क्यों गिर रहे हैं ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.